नमस्कार, सलाम। NewsClick के daily राउंडअप में आपका स्वागत है। सबसे पहले हेडलाइन। लखीमपुर खीरी हत्याकांड का वीडियो वायरल, साफ दिख रहा है कि कैसे किसानों पर चढ़ा दी गई गाड़ी। lucknow में प्रधानमंत्री narendra modi का भाषण, लेकिन नहीं किया मृत किसानों का जिक्र। फरीदाबाद की संजय नगर बस्ती पर रेलवे ने चलाया buldozer, उजड़ गए बरसों से रह रहे दलित मजदूर परिवार। खगोलविदों को मिला एक दुर्लभ ग्रह जो एक साथ करता है तीन सूर्यों की परिक्रमा। और corona update, देश में 24 घंटे में 18,000 से ज्यादा नए मामले, दो मरीजों की मौत। अब खबरें विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं 3 अक्टूबर को लखीमपुर खीरी में हुए किसान हत्याकांड की, जिसमें भाजपा के मंत्री के बेटे की गाड़ी से कुचलकर किसानों की जान गई। इस घटना के विरोध में 4 अक्टूबर को देश भर में विरोध हुआ। देहरादून से लेकर बंगलुरु तक जनता ने modi सरकार की आलोचना करते हुए धरना प्रदर्शन किए, जिसका परिणाम यह हुआ कि आखिरकार यूपी की योगी सरकार झुकी और मंत्री के बेटे समेत अन्य आरोपियों पर मुकदमे दर्ज किए गए। मृत किसानों को 45 लाख का मुआवजा और नौकरी देने का आश्वासन दिया गया। लेकिन अभी इस मामले में मुख्य आरोपी केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे समेत अन्य आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं हुई है, जिससे किसानों में गुस्सा है। इसी के चलते मृतकों का अंतिम संस्कार भी नहीं किया गया है। आपको मालूम है कि इस बीच सत्ताधारी भाजपा सरकार ने इस घटना का सच छिपाने की पूरी कोशिश की। विपक्षी पार्टियों के नेताओं को lakhimpur जाने से रोका गया। इस दौरान हिरासत में ली गई congress की महासचिव priyanka gandhi के खिलाफ अब मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। उन्हें अभी भी सीतापुर के एक गेस्ट हाउस में रखा गया है। इस बीच 3 अक्टूबर की घटना का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है, जिससे इस घटना का पूरा सच सामने आ गया है। वही सच जिसे पहले दिन से किसान और अन्य लोग कह रहे थे। इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे एक गाड़ी ने प्रदर्शन कर रहे किसानों को कुचल दिया। congress की priyanka gandhi और अन्य विपक्षी नेताओं के अलावा इस वीडियो को भाजपा सांसद वरुण गांधी ने भी शेयर किया है। priyanka gandhi ने यह वीडियो जारी करते हुए प्रधानमंत्री narendra modi से सवाल पूछा है कि आप lucknow में आज़ादी का जश्न मना रहे हैं, क्या आपने इस वीडियो को देखा है? और यहीं से बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री के lucknow दौरे की, उनके भाषण की। आज प्रधानमंत्री narendra modi lucknow में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा आयोजित कार्यक्रम में आज़ादी के 75 सालों का जश्न मनाने के लिए पहुंचे हैं।
उन्होंने राजनाथ सिंह, निर्मला सीतारमण, हरदीप सिंह पुरी, मुख्यमंत्री आदित्यनाथ की मौजूदगी में भाषण दिया, मगर lucknow से 130 किलोमीटर दूर लखीमपुर खीरी में मार दिए गए आठ लोगों का जिक्र तक नहीं किया, उस पर कोई बयान नहीं दिया। अब खबर haryana से। New town faridabad railway station के समीप बसी संजय नगर मजदूर बस्ती को रेलवे ने buldozer लेकर धराशायी कर दिया। इस बस्ती में दलित समुदाय के 500 से ज़्यादा मजदूर परिवार पिछले करीब 50 सालों से रह रहे थे। उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था कि यह बस्ती इस तरह मलबे के ढेर में तब्दील हो जाएगी। संजय नगर में पहली तोड़फोड़ बीते 29 सितंबर को की गई थी। मजदूर आवास संघर्ष समिति संजय नगर की ओर से एक एक मामला Supreme court में दाखिल किया गया, लेकिन Supreme court ने केवल याचिकाकर्ताओं को स्टे देने का ऑर्डर जारी किया। Supreme court में कुल 18 लोगों ने याचिका दाखिल की थी, जिन्हें कोर्ट ने राहत देते हुए उनके मकानों को नहीं तोड़ने का आदेश दिया। हालाँकि प्रशासन पहले ही इन 18 में से भी 10 मकानों को तोड़ चुका था। मजदूर आवास संघर्ष समिति का कहना है कि haryana सरकार ने संजय नगर मजदूर बस्ती के परिवारों को बिना पुनर्वास किए विस्थापित किया है, जो सरासर मानवाधिकारों का उल्लंघन है और यह हाईकोर्ट के आदेशों की अवमानना भी है। अब बात कुछ हटकर, एक science फिक्शन किताब के लिए जो दिलचस्प कहानी हो सकती थी वह अब हकीकत होती दिख रही है। वैज्ञानिकों के पास अब ओरियन के तारामंडल, जहां सितारों के समूह स्पष्ट रूप से एक पैटर्न बनाते हैं, में एक विचित्र स्टार सिस्टम के अस्तित्व के बारे में पता चला है। इसके और भी अधिक सबूत मिले हैं, जहां एक ही ग्रह एक साथ तीन सूर्य यानी तारों की परिक्रमा करता है। इस स्टार सिस्टम का नाम जी डब्ल्यू ओरिनियस रखा गया है और यह पृथ्वी से लगभग 1300 प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। इस स्टार सिस्टम में तीन धूल भरे नारंगी छल्ले हैं जो एक दूसरे के अंदर रहते हैं। अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अब कोविड अपडेट। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार 5 अक्टूबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 18,000 से ज़्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं और दो सौ तिरसठ मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इस बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित करीब उनतीस हजार मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में ग्यारह हजार पाँच सौ छप्पन मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर लगभग तीन करोड़ अड़तीस लाख हो गई है, जिनमें से अब तक करीब चार लाख पचास हजार लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित करीब अट्ठानवे फीसदी मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर करीब दो लाख पचास हजार हो गई है।
स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक इक्यानवे करोड़ पचास लाख से ज़्यादा डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से करीब बहत्तर लाख वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। तो आज daily राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप NewsClick की हिंदी और अंग्रेजी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, हमारे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। शुक्रिया।